एक बार की बात है, व्हिम्सीवुड की मनमोहक भूमि में एक प्राचीन जंगल के बीचों बीच एक अनोखी लाइब्रेरी छिपी हुई थी। यह पुस्तकालय कोई साधारण स्थान नहीं था। यह जादुई कहानियों से भरी पुस्तकों के संग्रह का घर था। कहा जाता है कि प्रत्येक पुस्तक में अपनी असाधारण शक्ति होती है, जो अपने पाठकों को उसी दुनिया में ले जाती है जिसका उसने वर्णन किया है। पुस्तकालय के केंद्र में मिस्टर क्विलिंगटन नाम का एक विलक्षण लाइब्रेरियन रहता था। वह लंबी, लहराती सफेद दाढ़ी वाला एक हृष्ट-पुष्ट बूढ़ा व्यक्ति था, जो ऐसा प्रतीत होता था कि उसका अपना एक जीवन है। उसकी आंखें अनगिनत कहानियों के ज्ञान से चमकती थीं और उसकी हंसी उन कहानियों की तरह ही मंत्रमुग्ध कर देने वाली थीं, जिन्हें उसने सहेज कर रखा था। एक दिन लिली, ओलिवर और एमिली नाम के तीन साहसी बच्चे जंगल की खोज करते हुए पुस्तकालय में पहुंच गए। वे इसके रहस्य की आभा से आकर्षित हुए और उन्होंने इसके अंदर कदम रखने का फैसला किया। जैसे ही वे अंदर आए, दरवाजा उनके पीछे एक हल्की सी चरमराहट के साथ बंद हो गया। मिस्टर क्विलिंगटन उनके सामने आए, प्रसन्न लेकिन दयालु दिख रहे थे। उन्होंने बच्चों का स्वागत किया और पुस्तकालय के जादू के बारे में बताया। प्रत्येक पुस्तक में अपने पात्रों और परिवेश को जीवंत बनाने की अद्वितीय क्षमता होती है और बच्चे कहानी का हिस्सा बन सकते हैं। उत्साहित होकर लिली ने द फ्लाइंग आइलैंड एडवेंचर्स नामक धूल भरी पुरानी किताब चुनी। जैसे ही उसने इसे खोला, हवा के एक झोंके ने उसे अपने पैरों से उठा लिया और उसने खुद को एक जादुई तैरते द्वीप पर आसमान में उड़ते हुए पाया। मैत्रीपूर्ण बादल प्राणियों से घिरी लिली ने अपने जीवन का सबसे अच्छा समय बिताया। ओलिवर ने द टाइमलेस किंगडम नामक एक चमकदार किताब चुनी। जैसे जैसे वह पढ़ता गया, उसे एक ऐसे स्थान पर ले जाया गया जहां समय अलग तरह से बहता था। वह शूरवीरों और ड्रैगन से मिला और पन्ने के प्रत्येक मोड़ के साथ वह कहानी की समय रेखा के आधार पर बूढ़ा या छोटा हो गया। एमिली ने अपनी आंखों में जिज्ञासा की चमक के साथ द व्हिस्परिंग वुड्स नामक एक पुरानी किताब चुनी। जैसे जैसे वह पढ़ती गई, उसके चारों ओर का जंगल एक जादुई दायरे में बदल गया। उसने बात करने वाले जानवरों से दोस्ती की और उनकी भाषा सीखी, उनके कारनामों में हिस्सा लिया। जैसे जैसे बच्चे अपनी कहानियों में डूबते गए, उन्हें एहसास हुआ कि कहानियों का जादू उनकी दुनिया में छा रहा है। लिली हल्की हवा बुला सकती थी, ओलिवर कुछ समय के लिए समय रोक सकता था और एमिली जानवरों के साथ संवाद कर सकती थी। हालांकि जितना अधिक उन्होंने खोजबीन की, उतना ही उन्हें पुस्तकालय की छाया में छिपी एक अजीब उपस्थिति का एहसास हुआ।
श्री क्विलिंगटन ने उनकी बेचैनी देखी और खुलासा किया कि एक प्राचीन जादूगरनी मोराना ने बहुत पहले पुस्तकालय को शाप दिया था। वह अपने लिए पुस्तकों की शक्ति की लालसा रखती थी और व्हिम्सीवुड पर कब्जा करने की कोशिश करती थी। अपनी नई क्षमताओं और जादुई कहानियों की रक्षा करने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर बच्चे श्राप को तोड़ने के लिए मिस्टर क्विलिंगटन के साथ शामिल हो गए। वे शक्ति की छिपी हुई कलाकृतियों को इकट्ठा करने के लिए प्रत्येक पुस्तक की भूमि को पार करते हुए एक खतरनाक खोज पर निकल पड़े। अपनी पूरी यात्रा के दौरान बच्चों को अच्छे और बुरे दोनों तरह के अविस्मरणीय चरित्रों का सामना करना पड़ा और उन परीक्षणों का सामना करना पड़ा जिन्होंने उनके साहस और दोस्ती की परीक्षा ली। उन्होंने खुद पर और अपने भीतर के जादू पर विश्वास करना सीखा। एक चरम मुकाबले में उनका सामना मोराना से हुआ, जिसने एक डरावने छाया ड्रैगन का रूप ले लिया था। अपनी कहानियों की संयुक्त शक्तियों का उपयोग करके बच्चों ने उसे हरा दिया, अभिशाप को तोड़ दिया और उसे पुस्तकालय से हमेशा के लिए निष्कासित कर दिया। श्राप हटने के साथ पुस्तकालय नए आकर्षण से खिल उठा। व्हिम्सीवुड में बच्चों को नायकों के रूप में सम्मानित किया गया और रहस्यमय कहानियां आने वाली पीढ़ियों के लिए अपना जादू बुनती रहीं।
और इसलिए व्हिम्सीवुड की जादुई लाइब्रेरी कल्पना और आश्चर्य की एक किरण के रूप में खड़ी थी, जो रोमांच की प्यास और असाधारण के प्रति प्रेम रखने वालों का हमेशा स्वागत करती थी। बच्चे अक्सर मिलने आते थे, हर बार एक अलग कहानी शुरू करते थे, क्योंकि कहानियों की शक्ति उनके जीवन का एक अभिन्न अंग बन गई थी, जिससे उन्हें विश्वास हो गया था कि जादू वास्तव में उनके आसपास की दुनिया में मौजूद है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।